ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे अद्भुत वशीकरण मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ, जिसको बोलने से प्रभु श्री राम जी के कृपा से तुरंत किसी भी चाहते व्यक्ति का या सर्वजनों का प्रचंड वशीकरण हो जाएगा। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस मंत्र को हमने सन 2010 में हमारी साइट पर प्रकाशित किया है और इसी चैनल पे कुछ साल पहले इसके बारे में मैंने दर्शकों को बताया है, लेकिन आज इस मंत्र के बारे में मैं आपको फिर से बताने जा रही हूँ, क्योंकि यह बहुत ही चमत्कारी मंत्र है और हमारे नए दर्शक इसका लाभ ले सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। इस दुर्लभ और महाशक्तिशाली वशीकरण मंत्र का प्रयोग करने के लिए साधक को प्रभु श्री राम जी पर अटूट भक्ति होना अनिवार्य है। इसके अलावा इस मंत्र का प्रयोग करने के लिए अन्य किसी भी प्रकार के नियम नहीं है। साधक को इस मंत्र को बोलने के पूर्व प्रभु श्री राम जी का ध्यान करके उन्हें अपने हृदय में बसा लेना है, यानी कि यह सोच लेना है कि प्रभु उसके हृदय में विराजमान है। और उसके बाद जिस स्त्री या पुरुष को वह वश करना चाहता है उसके बारे में एक बार सोचकर इस मंत्र को सिर्फ एक बार पूरे आत्मविश्वास और एकाग्रता से बोलना है। अगर साधक सर्वजनों को वश करना चाहता है तो उसे शांत चित्त से ऐसा सोचना है कि राम जी की कृपा से सारा विश्व उसके वशीकरण के बंधन में आ गया है और फिर मंत्र को बोलना है।
एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रहे कि यह एक सात्विक मंत्र है, इसीलिए इस मंत्र का प्रयोग नेक इरादों के लिए करें और बार-बार मामूली कारणों के लिए या मजाक के लिए इस मंत्र का जाप नहीं करना है। इस मंत्र का प्रयोग आप दिन भर में कभी भी कर सकते हो और इस मंत्र का वाचिक या मानसिक जाप किया जा सकता है। अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। जिभ्या आगु अमृत वशै, सो काम दृष्टि आगु हनुमंत वसे। सभा मोहु श्री रामचंद्र। मंत्र फिर से सुनिए। जिभ्या आगु अमृत वशे, सो काम दृष्टि आगु हनुमंत बसे। सभा मोहु श्री रामचंद्र। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।